नमस्कार, think tank पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं बरखा शर्मा। इस वक्त की एक बड़ी खबर जो सामने आ रही है वो यह है कि BJP की प्रवक्ता जो कि Nupur Sharma है, उन्होंने दिल्ली के स्पेशल सेल आईएफएसओ यूनिट में एक एफआईआर दर्ज कराया है, जिसमें उनका कहना है कि उन्हें और उनके परिवार को जान से मारने की धमकियां मिल रही हैं। उनका कहना है कि कई दिनों से, बीते कुछ दिनों से उन्हें और उनके परिवार को जान से मारने की धमकियां मिल रही हैं। ऐसी धमकियों से डरकर, ऐसी धमकियों से प्रभावित होकर, परेशान होकर ही उन्होंने एफआईआर दर्ज कराने का फैसला लिया। जिसमें बता दें कि Nupur Sharma ने टीवी के सामने, एक नेशनल टीवी के सामने एक ऐसा कुछ वाक्य कहा था जिससे कुछ लोगों को आपत्ति है। उनका कहना है कि उन्होंने मोहम्मद पैगंबर की बेअदबी की है, उनकी बेइज्जती की है। इसके चलते वो लोग नाराज़गी में हैं और वही जो लोग नाराज़गी में हैं उन्हें जान से मारने की, उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, जिसके चलते BJP पार्टी ने उनके खिलाफ कार्यवाही करते हुए उन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया। और उनके साथ ही NaveenJindal जो कि मीडिया प्रभारी हैं, मीडिया प्रभारी हैं BJP के, उन्हें भी पार्टी से निलंबित कर दिया है। जब तक कार्यवाही पूरी नहीं की जाती तब तक Nupur Sharma पार्टी में कोई भी एक्शन नहीं ले सकती, पार्टी में दाखिल नहीं हो सकती। इसके अलावा जो NaveenJindal है उन्हें छः साल के लिए पार्टी से निकाल दिया गया है। इसके अलावा उनका कहना है, Nupur Sharma का कहना है कि इसी के चलते इन्हीं सबसे प्रभावित होकर और परेशान होकर इन्हीं धमकी भरे पत्र जो उन्हें मिल रहे हैं, धमकी भरे फ़ोन जो उन्हें आ रहे हैं, उनसे प्रभावित होकर उन्होंने एफआईआर दर्ज कराने का फैसला लिया और दिल्ली पुलिस में यह एफआईआर दर्ज कराया।
इसके बाद खाड़ी देशों में भी उबाल देखने को मिल रहा है। कतर और कुवैत के अलावा ईरान ने भी भारतीय दूतों को तलब कर दिया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर भारत की जमकर बुराई हो रही है और सोशल मीडिया पर यह भी कहा जा रहा है कि भारत में जो भी सामान निर्मित होता है, भारत का जो भी उत्पादन है उस पर प्रतिबंध लगाया जाए, उसको खरीदा ना जाए। इसके बाद भी जो BJP पार्टी ने पार्टी है उसने अपने इन दोनों नेताओं पर कार्यवाही शुरू कर दी है और इन दोनों को पार्टी से निलंबित कर दिया है। कतर का कहना है कि यह जो टिप्पणी की गई है यह मानवाधिकार का हनन करती है, उस पर गहरा असर डालती है। इसके बाद सऊदी अरब ने Nupur Sharma के पार्टी से बर्खास्त करने पर BJP के इस फैसले का स्वागत किया है। इसके बाद यह भी कहा जा रहा है कि जो यह विवाद है ये बड़ी हिंसा का रूप ले चुका है, भारत में बड़ी हिंसा का रूप ले चुक, ले सकता है और विवाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके बाद BJP ने इन दोनों नेताओं पर कार्यवाही की है और इन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया है।
इसके बाद बता दें कि मामले में क्या-क्या हुआ। इसके बाद जो यह टिप्पणी की गई, इसकी देश विदेश में जमकर आलोचना की। खाड़ी देशों में इससे एक हड़कंप समझ गया और बहुत ही उबाल देखने को मिला, जिसके बाद ईरान में भारतीय दूत, भारतीय राजदूत जो हैं, जिनका नाम है धामू गंधव, उनको तेहरान में रविवार शाम को दक्षिण एशिया के महानिदेशक ने विदेश मंत्रालय में तलब किया, जिसके बाद उन्हें विरोध का सामना करना पड़ा और उनके सामने टिप्पणी का विरोध किया गया। इसके बाद यह भी कहा गया कि पैगंबर का कोई भी अपमान या अपमानजनक टिप्पणी अस्वीकार्य है, इसको स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसके बाद कतर में भी यह विरोध देखने को मिला। वहाँ के जो राजदूत हैं, दूता दूत हैं, उनका नाम है दीपक मित्तल, उनसे भी यह कहा गया कि यह जो टिप्पणी है इसको बिना सजा के छोड़ देना मानव अधिकार का हनन है, मानव अधिकार का जो है हनन किया जा रहा है, यह मानव के अधिकारों का को खराब कर सकती है। इसके बाद बोला गया कि इस तरह की टिप्पणियां हिंसा और नफरत का माहौल पैदा कर सकती हैं। इसके बाद कतर और कुवैत में भारतीय दूतावास के प्रवक्ता जिन्होंने प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि BJP के किसी भी कार्यकर्ता की जो है ट्वीट है वह भारत सरकार के विचारों के अधीन नहीं है, विचारों को नहीं दर्शाता है। इसके बाद प्रवक्ता ने कहा कि भारतीय राजदूत कतर में भारतीय राजदूत जो हैं दीपक मित्तल, उन्होंने विदेश कार्यालय में एक बैठक बुलाई जिसमें उन्होंने भारत के किसी भी व्यक्ति द्वारा जो है किसी भी धर्म के लोगों के पूजनीय जो लोग हैं उनके ऊपर ट्वीट किए जाते हैं, आपत्तिजनक ट्वीट किए जाते हैं, उनके ऊपर चिंता जताई है, इसका विरोध भी किया है। इसके बाद कुवैत के कुवैत से एक खबर आई है। कुवैत ने कहा कि कुवैत में भारतीय राजदूत सीवी जॉर्ज को इस जो विवादित टिप्पणी है इसको लेकर तलब किया गया है। और इसके बाद जो विदेश मंत्री हैं वहाँ के, एशिया के विदेश मंत्री हैं, उन्होंने एक आधिकारिक विरोध आधिकारिक विरोध नोट भी उन्हें सौंप दिया है। इसके बाद जो कानपुर हिंसा हुई है उसके बाद सभी जिलों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बरेली में धारा 144 लागू कर दी गई है, क्योंकि मौलाना तौकीर रजा खान का कहना है कि 10 जून को वह इस्लामिक जो है कॉलेज है उसमें धरना प्रदर्शन करेंगे, धरना करेंगे। साथ ही पैगंबर मोहम्मद का जो यह विवाद चल रहा है, उनके ऊपर विवाद चल रहा है, उसके बाद BJP ने बयान दिया है कि किसी भी धर्म का जो आपत्तिजनक टिप्पणियां होती हैं, किसी भी धर्म का जो लोग विरोध करते हैं, उनके हम सख्त खिलाफ हैं, उनके खिलाफ हैं। इसके बाद जो कांग्रेस है उसने BJP के इस विरोध प्रदर्शन को, इस बयान को झूठा बताया है, ढोंग बताया है और इसे बर्खास्त कर दिया गया है। इसके बाद यह विवा-, विवाद जो बड़ा रूप ले रहा था, तभी nupur sharma ने सामने आकर एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि मैं महादेव के अपमान को बर्दाश्त नहीं कर पाई। जिस तरह ज्ञानवापी का मामला चल रहा है, महादेव का अपमान किया गया, तो उन्होंने कहा मैं अपने इष्ट के जो है अपमान को बर्दाश्त नहीं कर पाई। इसके बाद मैंने कुछ ऐसा कह दिया जो शायद किसी को बुरा लग गया। उन्होंने कहा अगर किसी को मेरे शब्दों का बुरा लगा हो तो मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ, अपना जो मैंने कहा था मैं उन वाक्यों को वापस लेती हूँ। इसके बाद जो है भारत के उपराष्ट्रपति हैं जिनका नाम है नायडू, वो भारत के जो कतर के तीन दिवसीय दौरे पर गए हुए हैं। इसके बाद उन्होंने यह भी कहा कि जो कतर है वह हमारी 40% गैस की आवश्यकता को पूरा करता है। उनका यह भी कहना है कि हमारा जो 40% गैस की आवश्यकता है उसको पूरा करने में कतर बहुत ही बड़ा सहायक देश है। इसके बाद यह जो मामला बड़ा रूप लेने लगा, इसके बाद BJP को कई ऐसे फैसले लेने पड़े क्योंकि उपराष्ट्रपति कतर में ही थे, जिससे निप-, nupur sharma को निष्कासित करना पड़ा, निलंबित करना पड़ा। इसके बाद भी बहुत से जो है फैसले BJP ने लिए, बहुत से बयान BJP ने दिए। इसके बाद जो जब से nupur sharma का यह वीडियो वायरल हुआ है, जितने भी व्यूअर्स हैं उनकी तरफ से कह लो या फिर अज्ञान अज्ञात लोगों की तरफ से nupur sharma को और उनकी फैमिली को जान से मारने की धमकी मिलने लगी। इसके बाद nupur sharma ने दिल्ली के स्पेशल सेल में एफआईआर दर्ज कराई और रिपोर्ट की, जिसमें उनका कहना है कि जब से उनकी वीडियो वायरल हुई है तब से उन्हें धमकी भरे जो है मैसेज आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं और उन्हें और उनके परिवार को जान से मारने की धमकी मिल रही है। धमकियां मिल रही हैं कि देख लेंगे, जान से मार देंगे, सर कलम कर देंगे, ऐसी जो आपत्तिजनक धमकियां मिल रही हैं, जिनसे परेशान होकर nupur sharma ने एफआईआर दर्ज कराया है। इसके बाद आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी नई वीडियो नई विषय के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और देखते रहिए think tank.